Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग एरर डिटेक्शन का पार्ट 8 करेंगे। अप टू पार्ट 7 मैंने सारे वीडियोस बना दिए थे एंड आई होप आप सभी ने वो वीडियोस देख भी लिए होंगे। So now without wasting much time हम अपना ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या दिया है। पहला क्वेश्चन दिया है, a soldier is taught never to fight cowardly. एक सैनिक को, एक फौजी को हमेशा ये सिखाया जाता है कि कभी भी वो कायरों की तरह लड़ाई ना करे। अब यहाँ पे जो एरर होगा वो हम समझते हैं। देखिए यहाँ पे ये जो फाइट दिया है ये फाइट है वर्ब, और वर्ब को हमेशा क्वालिफाई करता है एडवर्ब, ये बेसिक सी चीज़ हम सभी जानते हैं, और नाउन को क्वालिफाई करता है एडजेक्टिव। लेकिन यहाँ पे ये कावर्डली है, ये फाइट को क्वालिफाई करने की कोशिश कर रहा है, मतलब वर्ब को क्वालिफाई करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन ये कावर्डली है क्या? ये कावर्डली एक एडजेक्टिव है और हमें पता है कि हम वर्ब को क्वालिफाई करने के लिए एडवर्ब यूज करते हैं, इसलिए एरर हो जाएगा पार्ट सी में। तो यहाँ पे कावर्डली नहीं आना चाहिए, यहाँ पे आना चाहिए इन अ कावर्डली मैनर। तो होप आपको ये रूल क्लियर है। इस क्वेश्चन में क्या एरर है ये चीज़ भी क्लियर है और करेक्शन हो जाएगा। ये जो वर्ड दिया है कावर्डली, इसको हम रिप्लेस कर देंगे इन अ कावर्डली मैनर से। तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दिया है हमें, he is enough tall to be selected as sub inspector in Delhi police. अब देखिए जब भी हम एडजेक्टिव यूज करेंगे सेंटेंस में तो उस एडजेक्टिव के साथ जब भी इनफ यूज होगा उस टाइम पे ये इनफ हमेशा एडजेक्टिव के बाद आएगा, कभी भी इनफ एडजेक्टिव से पहले नहीं आएगा। ये नॉर्मल सा रूल है। अब इस रूल को क्वेश्चन में अप्लाई करते हैं। पार्ट ए में देखिए लिखा हुआ है ही इज इनफ टॉल। ये जो टॉल है ये टॉल है एडजेक्टिव, और मैंने बताया रूल आपको कि हम जब भी इनफ यूज़ करेंगे तब हम उस इनफ को एडजेक्टिव के बाद यूज़ करेंगे, लेकिन यहाँ पे इनफ जो है वो एडजेक्टिव से पहले यूज़ हो गया, इसलिए एरर हो जाएगा पार्ट ए में। ही इज इनफ टॉल, ये स्ट्रक्चर गलत है, सही स्ट्रक्चर हो जाएगा he is tall enough. Hope आपको ये रूल क्लियर है और इसको कैसे क्वेश्चन में अप्लाई किया ये चीज़ भी क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। When she received the good news, she ran straightly to call up her parents. मतलब जब किसी लड़की को कोई गुड न्यूज़ मिली, जब कोई अच्छी खबर मिली, तो वो तुरंत दौड़ी अपने पेरेंट्स को बताने के लिए। अब देखिए यहाँ पे एरर हो जाएगा पार्ट बी में, क्योंकि यहाँ पे वर्ड यूज़ हुआ है स्ट्रेटली। स्ट्रेटली जैसा कोई ब-, वर्ड एग्जिस्ट ही नहीं करता। एक वर्ड है स्ट्रेट, ये स्ट्रेट एज एन एडजेक्टिव और एज एन एडवर्ब दोनों की तरह ही काम करता है, लेकिन स्ट्रेटली जैसा कोई भी वर्ड एग्जिस्ट नहीं करता, इसलिए एरर हो जाएगा पार्ट बी में। होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। She did her job as better as she could do. अब यहाँ पे जो एरर होगा उस चीज़ को हम समझते हैं। पहले रूल समझिए। जब भी आपको सेंटेंस में कुछ ऐसा स्ट्रक्चर मिल जाए एज डैश एज, अब इन दोनों एज के बीच में आनी चाहिए पॉजिटिव डिग्री। ये हमारा रूल है कि जब भी हमें एज दिखेगा एज डैश एज, तो दोनों एज के बीच में आनी चाहिए पॉजिटिव डिग्री। अब इसको क्वेश्चन में समझिए, यहाँ पे जो पार्ट बी है वहाँ पे लिखा है एज बेटर एज, और ये बेटर है कंपैरेटिव डिग्री, लेकिन रूल बोलता है कि हमें यूज़ करनी है पॉजिटिव डिग्री, इसलिए एरर पार्ट बी में ही हो जाएगा। जो सही स्ट्रक्चर हो जाएगा वो होगा एज वेल एज। तो होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर है। ये नॉर्मल सा छोटा सा रूल था, ये चीज़ भी क्लियर होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Her speech was not clearly but we understood the underlying meaning. अब समझिए एक चीज़, मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन में ही बताया था कि नाउन को क्वालिफाई करने के लिए यूज़ होता है एडजेक्टिव और वर्ब को क्वालिफाई करने के लिए यूज़ होता है एडवर्ब। ये बेसिक सा रूल हम सभी जानते भी हैं और मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन में एक बार ये रिमाइंड भी करवाया। अब इस क्वेश्चन में समझिए, यहाँ पे ये जो स्पीच है ये स्पीच हो जाएगा नाउन। अब नाउन को यूज़ करने के लिए, मतलब नाउन को क्वालिफाई करने के लिए एडजेक्टिव यूज़ होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे यूज़ हुआ है क्लियरली। ये जो क्लियरली है ये है एडवर्ब। अब हम यहाँ पे वर्ब को तो क्वालिफाई नहीं कराना चाहते ना, हम तो नाउन को क्वालिफाई कराना चाहते हैं, इसलिए यहाँ पे ये क्लियरली गलत हो गया यूज़ और एरर हो गया पार्ट ए में। इस क्लियरली को रिप्लेस कर दीजिए क्लियर से और स्ट्रक्चर ऐसा बन जाएगा her speech was not clear, और ये एकदम सही स्ट्रक्चर होगा। तो आई होप आप सभी को ये वाला रूल भी क्लियर होगा। तो फिर बस ये कुछ क्वेश्चंस थे जो आज हमने डिस्कस किए। आई होप आप सभी को ये सारे क्वेश्चंस में क्या एरर है ये चीज़ क्लियर होगी, एरर को क्या रूल लगा के डिटेक्ट किया और फिर उसको कैसे करेक्ट किया, ये चीज़ भी क्लियर होगी। अगर स्टिल डाउट है आपको इनमें से किसी भी क्वेश्चन में तो आप वीडियो को रिपीट करके भी देख सकते हैं। फिर मिलेंगे कल एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.